अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल है? इस वीडियो लेसन में मैं कॉस्ट accounting का एक बिल्कुल ही बेसिक सा कॉन्सेप्ट जो कि High Low Method कहलाता है उसको डिस्कस करूंगा और उसकी एक बिल्कुल बेसिक सी एग्जांपल आपके साथ डिस्कस करूंगा। हमने सेमी वेरिएबल कॉस्ट के बारे में पढ़ा हुआ है कि सेमी वेरिएबल कॉस्ट एक ऐसी कॉस्ट होती है जिसमें कुछ हिस्सा फिक्स्ड होता है और कुछ हिस्सा वेरिएबल होता है। High Low Method एक ऐसा तरीका होता है जो आपकी सेमी वेरिएबल कॉस्ट में से जो फिक्स्ड वाला हिस्सा है और जो वेरिएबल वाला हिस्सा है उसको अलहदा करने में आपकी मदद करता है। High Low Method के बहुत सारे कॉम्प्लेक्स केसेस हो सकते हैं, लेकिन ये वाला केस एक सिंपल High Low Method का केस है ताकि आपको एक आइडिया दिया जा सके कि हम High Low Method को किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी सेमी वेरिएबल कॉस्ट के फिक्स्ड और वेरिएबल में हिस्सा करने के लिए। तो इस वीडियो को बड़े अच्छे से फॉलो करिएगा। हम स्टार्ट करते हैं एक एग्जाम्पल से। एज्यूम कर लें आपकी एक सेमी वेरिएबल कॉस्ट है, लेट से कोई यूटिलिटी का बिल है, फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिसिटी का बिल है, और जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने वाली कंपनी है उसने ये कहा है कि जनाब हम आपसे एक लाइन रेंट चार्ज करेंगे जो कि होगा 200 पर मंथ। चाहे आप बिजली इस्तेमाल करो चाहे आप बिजली इस्तेमाल ना करो, हम आपसे महीने के 200 रुपये तो लाजमी तौर पर लेंगे ही लेंगे। ये 200 रुपये फिक्स्ड कॉस्ट की तरह है, इसलिए क्योंकि चाहे मैं बिजली का एक भी यूनिट इस्तेमाल ना करूं, एक यूनिट इस्तेमाल करूं, 10 यूनिट्स इस्तेमाल करूं, 20 यूनिट्स इस्तेमाल करूं, मुझे 200 रुपये लाजमी पे करने ही करने हैं। इसके बाद हमारे पास इस कंपनी ने लेट से कह दिया कि हम आपसे एक पर यूनिट चार्ज लेंगे और जो आपका पर यूनिट चार्ज होगा वो होगा 25 पर यूनिट। ये है आपकी वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट, यानी कि इस कंपनी ने ये बोल दिया कि जितने बिजली के यूनिट्स आपने इस्तेमाल करे हम हर यूनिट के अगेंस्ट आपसे जो है वो 25 रुपये लेंगे ही लेंगे। अब लेट से इस हाउस होल्ड ने जनवरी में 4 बिजली के यूनिट्स इस्तेमाल करे और जब इसने 4 बिजली के यूनिट्स इस्तेमाल करे तो इसका जो टोटल बिल आया वो 200 रुपये फिक्स था और 4 यूनिट्स का 25 रुपये के हिसाब से 100 रुपये वेरिएबल थे, यानी कि टोटल खर्चा था 300। इसके बाद लेट से एक और महीना आया which is fab. Fab के महीने में जो यूनिट्स बिजली के इस्तेमाल हुए, देखें दो चीज़ें, एक यूनिट्स है एक कॉस्ट है।
फेब के महीने में सात यूनिट्स बिजली के इस्तेमाल हुए और जब बिजली के सात यूनिट्स इस्तेमाल हुए तो जो टोटल ख़र्चा बना वो दो सौ रुपये फिक्स खर्चा था और सात यूनिट्स के पच्चीस रुपये के हिसाब से वेरिएबल ख़र्चा का अमाउंट था। सो, इसका जो बिल बना वो सात इंटू पच्चीस अगर हम करते हैं तो एक सौ पचहत्तर बनता है और दो सौ यानी कि तीन सौ पचहत्तर रुपये का इसका बिल बना। अब ये जो ख़र्चा हमने कैलकुलेट किया है, ये जो यहाँ पर हमने कैलकुलेशंस कर कर तीन सौ या तीन सौ पचहत्तर कैलकुलेट किया है, इस खर्चे को हम सेमी वेरिएबल कॉस्ट का नाम देते हैं। इस खर्चे को हम सेमी वेरिएबल कॉस्ट का नाम इसलिए देते हैं क्योंकि इसमें कुछ हिस्सा फिक्स्ड है और कुछ हिस्सा वेरिएबल है। फिक्स्ड हिस्सा वो है जो मुझे हर लिहाज से पे करना ही करना है और वेरिएबल हिस्सा वो है जो यूनिट्स के साथ वेरी करेगा, यूनिट्स के साथ चेंज करेगा, यूनिट्स के साथ इंक्रीज़ और डिक्रीज़ होगा। सो, ये तो मैंने आपके सामने एक एग्जांपल रख दी कि भाई सेमी वेरिएबल कॉस्ट क्या है और सेमी वेरिएबल कॉस्ट पे मैंने एक एग्जांपल बनाई जिसमें मैंने कहा कि इलेक्ट्रिसिटी का बिल है दो सौ रुपये, उसमें लाइन रेंट है जो कि देना ही देना है और वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट जो है ना वो पच्चीस रुपये पर यूनिट है और उसके हिसाब से मैंने आपको जनवरी और फैब की टोटल कॉस्ट की कैलकुलेशंस कर कर दे दी। अब हम देखते हैं कि एक तो मैंने आपको यहाँ पर तो देखिए मैंने बता दिया ना लाइन रेंट दो सौ है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट पच्चीस है, तो चार यूनिट्स का खर्चा कितना होगा, सात यूनिट्स का खर्चा कितना होगा। अब हम इसी एग्जाम्पल से अपना सवाल बनाते हैं, अपना क्वेश्चन डेवलप करते हैं और मैं आपको ये बताता हूँ कि आपके पेपर में क्वेश्चन किस तरह से आएगा। देखिए यहाँ तक जो भी चीज़ें आपने करी इससे हम क्वेश्चन डेवलप करते हैं। यहाँ तक आपने जो भी ये चीज़ें करी इससे हम अपना एक सवाल डेवलप करते हैं, हम अपना एक सवाल बनाते हैं। सवाल कैसे बनाएंगे हम? देखिए आपके पेपर में जो सवाल आएगा वो कुछ इस तरह से आएगा। सवाल आपके पास जो आएगा, क्वेश्चन जो आपके पास आएगा वो यूँ आएगा कि क्वेश्चन आपको बोलेगा कि एक हाउस होल्ड ने जनवरी के महीने में चार यूनिट्स इस्तेमाल करे और उसका जो एक्सपेंस था, उसकी जो कॉस्ट थी, उसका जो ख़र्चा था वो तीन सौ रुपये था और फिर वो बोल देगा कि भाई फैब में सात यूनिट्स इस्तेमाल करे और जो ख़र्चा था वो तीन सौ पचहत्तर रुपये था। यानी कि ये वाला जो डेटा है ना, ये वाला डेटा चार यूनिट्स का तीन सौ और सात यूनिट्स का तीन सौ पचहत्तर, ये आपको दिया हुआ होगा। चार यूनिट्स का तीन सौ और सात यूनिट्स का तीन सौ पचहत्तर, ये आपको प्रोवाइडेड होगा, ये आपको अवेलेबल होगा। सवाल आपसे ये पूछेगा कि मुझे ये बताओ कि इस 300 या 375 में लाइन रेंट का अमाउंट कितना है और इस 300 या इस 375 में पर यूनिट चार्ज का जो अमाउंट है, पर यूनिट चार्ज का जो अमाउंट है वो कितना है। सवाल आपसे पूछेगा कि लाइन रेंट का अमाउंट कितना है और पर यूनिट चार्ज का जो अमाउंट है ना वो कितना है। तो आपने ये दो अमाउंट जो हैं वो इफ़ेक्टिवली कैलकुलेट करने होंगे। ये दो अमाउंट्स इफ़ेक्टिवली आपने जो है वो बताने होंगे कि भाई मेरे पास जो लाइन रेंट है और जो पर यूनिट कॉस्ट है ना उसका अमाउंट कितना होगा। अब हम इस मेथड को यानी कि हाई लो मेथड को कैसे यूज़ करेंगे ताकि हम ये आइडेंटिफाई कर सकें कि लाइन रेंट 200 है और पर यूनिट कॉस्ट 25 है। देखिए मैं वापस से बताता हूँ, ये जो आपने वर्किंग करी थी ना ये आपको दी हुई होगी और ये जो आपको दिया हुआ था लाइन रेंट 200 और पर यूनिट कॉस्ट 25, ये आपको ढूंढना होगा, मालूम करना होगा, आइडेंटिफाई करना होगा। अब इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं। एक तरीका होता है कि मैं हाई लो मेथड यूज़ करूं और एक तरीका होता है कि मैं साइमल्टेनियस इक्वेशंस की मदद लेकर इसको सॉल्व करूं। हम दोनों तरीके डिस्कस करेंगे। हाई लो मेथड, अच्छा ये बिल्कुल बेसिक सा केस है, इसमें कुछ कॉम्प्लेक्स केसेस भी आ सकते हैं जिसमें हमें कुछ एडजस्टमेंट्स करनी हो। अभी तो हम बिल्कुल बेसिक सा हाई लो मेथड पढ़ रहे हैं। सो बेसिक से हाई लो मेथड में होगा ये कि बेसिक सा हाई लो मेथड आपको ये कहता है कि जनाब अगर आपने वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट मालूम करनी है, अगर आपने वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट मालूम करनी है तो आप फॉर्मूला अप्लाई करोगे change in cost divided by change in units. ठीक है जी, तो पहले हम इसको अप्लाई करते हैं, फिर हम इसकी लॉजिक भी देखेंगे कि आखिर change in cost divided by change in unit से वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट क्यों आ जाती है। तो आप करोगे ये कि चेंज इन कॉस्ट यानी कि जितने से कॉस्ट में चेंज आया है विच इज़ तीन सौ पचहत्तर माइनस तीन सौ divided by change in units which is seven minus four.
So change in cost 75 है, चेंज इन यूनिट्स 3 है, यानी कि आपके पास जो आपकी वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट होगी वो 25 पर यूनिट होगी। ठीक है, change in cost divided by change in units, यानी कि 375 माइनस 300 से 75 आया, 7 माइनस 4 चेंज इन यूनिट से 3 आया और आपके पास 25 पर यूनिट की वेरिएबल कॉस्ट आ गई। इसकी लॉजिक क्या है ये देखते हैं हम थोड़ी देर में। अच्छा, फिक्स्ड कॉस्ट कैसे मालूम होगी? जब आपके पास वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट की वैल्यू आ गई यूजिंग हाई लो मेथड, तो आप फिक्स कॉस्ट बड़े आराम से ढूंढ सकते हो और वो इस तरह से ढूंढ सकते हो कि देखिए आपकी मिसाल के तौर पर जनवरी की जो टोटल कॉस्ट थी वो कितनी थी? सर जनवरी की जो टोटल कॉस्ट है ना वो 300 है। जनवरी की जो टोटल कॉस्ट है ना वो 300 है। इस टोटल कॉस्ट का कुछ हिस्सा फिक्स्ड है, यह हमें सवाल में बताया हुआ होगा कि इस, इस देखिए ना, इस 300 की टोटल कॉस्ट का कुछ हिस्सा फिक्स था और कुछ हिस्सा वेरिएबल था। सो अगर मैं इसमें से वेरिएबल वाला हिस्सा लेस कर दूं, मुझे ये मालूम है कि इसमें कुछ हिस्सा फिक्स्ड है, इसमें ही कुछ हिस्सा वेरिएबल है। अगर इसमें से मैं लेस कर दूं वेरिएबल वाला हिस्सा तो सिर्फ और सिर्फ फिक्स्ड वाला हिस्सा रह जाएगा। और वो वेरिएबल वाला हिस्सा कैसे आएगा? वो वेरिएबल वाला हिस्सा ऐसे आएगा कि जब मैं 300 की बात करता हूँ, जब मैं जनवरी के बिल की बात करता हूँ, जब मैं 300 की बात करता हूँ, जब मैं जनवरी के बिल की बात करता हूँ, जब मैं 300 की बात करता हूँ, तो 300 का बिल तब आया था जब मैंने 4 यूनिट्स इस्तेमाल करे थे। तो जब मैंने 4 यूनिट्स इस्तेमाल करे थे तब 300 का बिल आया था, उसमें कुछ फिक्स्ड है और उसमें वेरिएबल कॉस्ट भी होगी और उसमें 4 यूनिट्स की वेरिएबल कॉस्ट होगी। अगर एक यूनिट की वेरिएबल कॉस्ट जो है वो 25 है तो 4 यूनिट्स की 25 रुपए के हिसाब से टोटल जो वेरिएबल कॉस्ट आएगी वो 100 रुपये आएगी। तो अगर मैं टोटल कॉस्ट में जिसमें फिक्स्ड और वेरिएबल दोनों शामिल हैं उसमें से वेरिएबल हटा देता हूं तो मेरे पास जो अमाउंट बच जाता है वो फिक्स्ड कॉस्ट का बच जाता है। इसी तरह से आप ऐसा भी कर सकते थे कि आप 375 वाली टोटल कॉस्ट को पिक करो, 375 वाली जो टोटल कॉस्ट है इसमें से आप क्या कर दो, इसमें से आप लेस कर दो वेरिएबल कॉस्ट को। अब 375 का बिल कब आया था? 375 का बिल तब आया था जब 7 यूनिट्स बिजली के इस्तेमाल हुए थे। सो आप क्या करोगे, आप इसमें से माइनस करोगे 7 मल्टीप्लाइड बाई 25 Seven multiplied by twenty five जो है वो आपका वन हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव बनेगा और इस तरह से आपकी जो फिक्स कॉस्ट की अमाउंट आएगी वो यहाँ पर भी दो सौ रुपये ही आ रही होगी। सो, यहाँ पर मैंने बेसिक हाई लो मेथड अप्लाई किया जिसमें मैंने नंबर वन सबसे पहले वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट ढूंढी, change in cost divided by change in unit से, और फिर मैंने फिक्स कॉस्ट ढूंढी। इसके बहुत सारे कॉम्प्लेक्स केसेस भी आपके पास आपको समझ में आने चाहिए, लेकिन वो हम वक्त के साथ डिस्कस करेंगे। अच्छा, यहाँ पर मैं एक चीज़ और हाईलाइट कर दूं कि इसी सवाल को सॉल्व करने का एक साइमल्टेनियस इक्वेशंस वाला तरीका भी है जो मैं अभी आने वाले वीडियो में डिस्कस करूँगा। इस वीडियो में मैं ये बताता जाऊँ कि change in cost divided by change in unit से वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट कैसे आई। पहले तो आप इसको सोचें, पहले तो आप इसको सोचें कि आखिर change in cost divided by change unit से वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट की वैल्यू कैसे आ सकती है। फिर इस वीडियो को यहीं से प्ले करिएगा। देखिए, हुआ ये कि मैंने ये सोचा कि जनवरी से फरवरी को अगर कंपेयर किया जाए तो मेरा बिल क्यों कितना ज़्यादा आया। जनवरी से फरवरी को कंपेयर करता हूँ तो मेरा बिल जो है वो तीन सौ के बजाय तीन सौ पचहत्तर यानी कि पचहत्तर रुपये ज़्यादा आया। और ये बिल ज़्यादा क्यों आया है? क्या फिक्स्ड कॉस्ट में चेंज आया है? नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं लिखा। फिक्स्ड कॉस्ट में चेंज आया ऐसा तो कुछ नहीं लिखा। जो आपका सवाल था बिल आपका पचहत्तर रुपये ज़्यादा आया, बिल क्यों ज़्यादा आता है? क्या फिक्स कॉस्ट की वजह से? नहीं, वेरिएबल कॉस्ट की वजह से। तो आपने ये देखा कि ये जो पचहत्तर रुपये का बिल ज़्यादा आया है ना, ये जो पचहत्तर रुपये का बिल ज़्यादा आया है यानी कि तीन सौ के बजाय तीन सौ पचहत्तर का बिल आया है, वो क्यों ज़्यादा है? वो इसलिए ज़्यादा आया है क्योंकि बिजली के चार के बजाय सात यूनिट्स इस्तेमाल हुए हैं, चार के बजाय सात यूनिट्स इस्तेमाल हुए हैं। और अगर चार के बजाय सात यूनिट्स इस्तेमाल हुए हैं यानी कि तीन यूनिट ज़्यादा इस्तेमाल हुए हैं, तो पचहत्तर रुपये का ख़र्चा इसलिए ज़्यादा हुआ है क्योंकि तीन यूनिट ज़्यादा इस्तेमाल हुए हैं, लिहाजा एक यूनिट पच्चीस रुपये का होता होगा। ये कुछ बेसिक हाई लो मेथड के हवाले से बातें थीं और अब मैं इसी सवाल को साइमल्टेनियस इक्वेशन से सॉल्व करूँगा और फिर हम एडवांस्ड हाई लो मेथड पर भी जाएंगे, लेकिन उससे पहले काइंडली इस वीडियो लेसन को बहुत अच्छे से देखें, नोट करें, समझें, मुझसे डिस्कस करें। कोई मसला हो तो व्हाट्सएप पर मुझसे सवाल भी पूछें। Thank you so much.